हेलो गाइस, आप सभी का हमारे YouTube channel guider Akhilesh classes में बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अट्ठारह सौ सत्तावन विद्रोह के जो महत्वपूर्ण फैक्ट आपसे परीक्षाओं में पूछे जाते हैं उन पर हम चर्चा करेंगे। चलिए दोस्तों, तो सबसे पहले जिस साथी ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक अवश्य कर दे। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं। जैसा कि आप सभी को दिखाई पड़ रहा है, दिया गया है विद्रोह के केंद्र, भारतीय नेतृत्वकर्ता और विद्रोह कुचलने वाले जो ब्रिटिश अधिकारी थे जिन्होंने विद्रोह को कुचल दिया, खत्म कर दिया। तो सबसे पहले केंद्र में दिया गया है, विद्रोह का केंद्र था दिल्ली। तो दिल्ली से कौन भारतीय नेतृत्वकर्ता निकला इस विद्रोह को? इस विद्रोह में दिल्ली से भाग लेने वाले थे बहादुर शाह जफर एवं बख्त खां, और इसको दबाया था अंग्रेज अधिकारी था निकोलसन एवं हडसन। अगला केंद्र है लखनऊ, वहाँ से निकली थी बेगम हजरत महल और उसे दबाने का कार्य किया था अंग्रेज अधिकारी था कैंपबेल एवं हेनरी लॉरेंस। अगला केंद्र था कानपुर, जहाँ से निकले थे नाना साहब एवं तात्या टोपे, और वहाँ दबाने का कार्य किसने किया था? कैंपबेल ने किया था। अगला केंद्र है झांसी, झांसी से रानी लक्ष्मीबाई निकली थी और इसको दबाने का कार्य किसने किया था? ह्यूरोज ने किया था। अगला केंद्र जो है वो है इलाहाबाद, इलाहाबाद से निकले थे लियाकत अली, इसे दबाने का कार्य किया था कर्नल नील ने। जगदीशपुर से निकले थे वीर कुंवर सिंह एवं अमर सिंह, यहाँ पर इस विद्रोह को दबाया था टेलर एवं विंसेंट आयर ने। अगला केंद्र जो था वो था फैज़ाबाद, फैज़ाबाद से निकले थे मौलवी अहमदुल्ला, यहाँ पर विद्रोह को दबाने का कार्य किया था कैंपबेल ने। अगला केंद्र था बरेली, बरेली से निकले थे खान बहादुर खान, यहाँ पर भी विद्रोह को दबाने का कार्य किया अंग्रेज अधिकारी था कैंपबेल ने। तो दोस्तों, जो भी परीक्षा में अभी तक पूछे गए हैं उसमें यही पूछा जाता है कि किस केंद्र से कौन निकला और वहाँ पर किस अंग्रेज अधिकारी ने दबाने का यानी विद्रोह को समाप्त करने का कार्य किया यानी समाप्त किया।
अगला पॉइंट जो है वो है अठारह सौ सत्तावन के इतिहासकारों के मत। जो विद्रोह हुआ था अठारह सौ सत्तावन में, उसके बारे में इतिहासकारों का क्या मत रहा है, क्या कहा है इस विद्रोह को। तो भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम ये किसने कहा? इस विद्रोह को वी डी सावरकर ने कहा है। राष्ट्रीय विद्रोह किसने कहा? ये कहा था डिजरैली ने। पूर्णतया सिपाही विद्रोह किसने कहा? ये कहा था एक इतिहासकार हुए हैं जॉन लॉरेंस एवं सीले, इन लोगों ने पूर्णतया सिपाही विद्रोह कहा था। बर्बरता तथा सभ्यता के बीच युद्ध, ये बात किसने कही थी? ये कही थी टी आर होम्स ने। ये सब एग्जाम में बहुत अधिकतर अगर कोई स्वतंत्रता यानी स्वतंत्र भारत से अगर या आधुनिक भारत से प्रश्न अगर उठता है तो चांस रहता है कि अट्ठारह सौ सत्तावन से अवश्य ही एक प्रश्न बनता है। तो चलिए दोस्तों, इसी प्रकार से छोटे टॉपिक के माध्यम से और कम समय में आप सभी को हमारे द्वारा लगातार वीडियो उपलब्ध कराए जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।